दोस्तो सुवागत आपका आपके चैनल वाइरल वीडियो पर तो आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसी टेकनिक्स के बारे में जानेंगे जिन से हम लॉंग टर्म के लिए अच्छे स्टॉक को चुन सकते हैं और इन टेकनिक्स को हमें टेकनिकल अनलेजिस नहीं भी आता तो भी जो में apply कर सकते हैं बहुत simple techniques है और दो से तीन मिनिट में हम decide कर सकते हैं कि क्या हमारे को किसी अगले दो से तीन साल में अच्छा return दे सकता है अब यह market इतना correct कर गिए तो काफी सारे stocks हैं जो बहुत नीचे हैं तो हमारे को मन में काफी सारे stocks को लेकर सवाल आता होगा कि क्य होगे तो आपको अच्छे stocks मिलेंगे जो अगले दो से तीन साल में आपके पैसे को double कर सकते हैं और आपको जो loss होने की probability है वह बहुत कम है और उसके अलावा आप अगर किसी stock में पहले से invested हो तो आप अपनी cost को average करना चाहते को कि अभी market इतना गिर गई है या अपनी position को exit क करना चाहते हो तो यह rules आपको decide करने में मदद करेंगे कि आपको बने रहना चाहिए अपनी investment में उसको average करना चाहिए या फिर आपको उसमें से exit कर जाना चाहिए तो वीडियो अच्छा लगे तो आप please like कीजेगा चैनल को subscribe कीजेगा और एक disclaimer है इस वीडियो का कि यह जो व 50% लेकिन इसको Indian market के इसाफ से modify करने के लिए इसाफ से मैं इसको 55% बना दूँगा तो rule of 55% यह कहता है कि कोई भी stock अगर अपने peak से 55% या उससे ज्यादा correction दे देता है तो आपको उसमें बिल्कुल भी investment के बारे में नहीं सोचना है और अगर आप इस rule को source मतलब shares पे apply आप आओगे कि लगब लगब 99 shares ऐसे होंगे जो कभी भी recover नहीं कर सकते यानि कोई अगर 1000 रुपे का share 55% या उससे ज्यादा correction दे देता है यानि 4500 का level test करता है या उसके नीचे चला जाता है तो आप मान के चल सकते हो कि वह अब दुबारा 1000 रुपे का level दुबारा test नहीं क हो सकता है कि गिरावट इतनी आजा कि वह 10-20-25 रुपे तक का हो जाए तो long term के लिए कर आपको अच्छे stock choose करने है तो आपको पहले point तो यह है कि आपको वह stocks देखने है जो अपने peak से at least 50-55% के value से अभी ऊपर है या फिर वहां से test करके उसको rebound कर चुके है तो जैसे हम example ल रुपे का उसके बाद देखो कि इसमें गिरावट आई तो इसकी जो लो बना था गिरावट के दुरान वह बना था एक सो पैंसर रुपे का हम पहले लोग की बात कर रहे हैं उसके बाद तो यह नीचे जाता ही चला गया मगर अगर आप इस point पर अपने investment क्यों था आपने आप देखां कि यह थोड़ा उपर गया उसके बाद और नीचे आना चलो गया तो होता क्या कि हम गिरते होए stock में investment करते हैं तो rule number one आप यह समझ लीजे कि आपको कभी भी गिरते होए stock में investment करना है आपको बढ़ते होए stock में investment करना है लेकिन अच्छी opportunity भी हमेशा आप जान नीचे 180 तो यह 180 के नीचे इसको नहीं जाना चाहिए था इसको 180 के level से उपर जाना चाहिए था तो आप देखोगे कि 160 165 तक जरूर आया था दो तीन बार आया तो वहीं से हमारे को signal मिल गया कि अब हमारे को इसमें investment नहीं करनी है अगर आपने इसमें पहले से investment किया तो investment करना भी है तो आप यह वापीस rebound करें इस level को respect करने लग जाए जो 180 का level निकल के आता है 55% के rule के हसाफ से आप उस rule के बाद आप उसमें investment तब सोचिए दूसरा rule हमारे को यह कहता है कि जब इतनी भड़ी correction कि स्टॉक में होती है तो वह ऐसा नहीं होगा कि सीधा वहां से उस नहीं भागता उसमें consolidation जरूर होती जानि हमारे को मौके मिलेंगे at least कोई stock जब इतना करेक्टर होता है तो double bottom pattern बनाएगा यह से w pattern होता है जिसमें वो दो बार उस bottom को जरूर test करेगा तो हमारे को एक मौका तो और वो देगा ही देगा तो हमारे को पहली बार में कभी भी investment न लेवल निकाल दिया यानि कोई stock 1000 रुपे गया और हमने उसमें से level निकाल दिया इसको rate को respect करना चाहिए हम इसके आसपास इसको खरी देंगे तो आपको देखना है कि वह 400 को respect करता है या नहीं करता अगर वो respect करता है और वहां से वापिस ऊपर जाता है तो जब वो दुब और आपका target होगा जो उसका peak था वो अखले 2-3 सालों के अंदर तो yes bank के case में हमने देखा कि क्योंकि यह इतना ज्यादा correct कर गया था इसमें signal हमें यहीं पर देते था कि इसमें हमारे को investment नहीं करना चाहिए एक share ऐसा और देखते है जो अपने 55% के level को तोड़ा और उसके ब आप देखो कि इसमें जब quarterly result आया तो इसमें तो इसने जो low बनाया था पहला वो बनाया था 280 रुपे का 55% का rule हमारे को कहता है कि इसको लगब लब लब बनाना चाहिए था 310-15 रुपे का यानि यह उसके नीचे गया तो वहीं पर हमारे को signal मिलगा कि अब हमारे को इसमें स और हम दुबारा इसमें invest करते भी तो तब करते जब यह दुबारा इस level को respect करता और वहां से उपर जाता लेकिन दुबारा गया हुआ इसमें जब इसने double bottom बनाया तो यह उसके और नीचे आ गया तो यहां से clear समझ में आ गया था कि अब यह जो stock है यह गया और इसमें long term के के लिए कोई भी possibility नहीं है मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि यह दुबारा मतलब यह stock revive नहीं कर सकता मगर मैं यह definitely कह रहा हूँ कि इस rule के एसाफ से कि आपको अब इस stock में दुबारा 720-25 का जो level है वह देखने को नहीं मिलेगा at least अगले 5-6 सालों में तो नहीं मिलेगा यानि long term के लिए stock बिल्कुल भी अच्छा अब नहीं है और यह permanent downtrend के अंदर आ गया है तो उसके बाद आप तेख सकते हो कि यह काफी जहता नीचे चला गया मैं फिर से clarify करूंगा कि आपको यह सब जो भी देखना है weekly chart पर देखना है ना कि daily chart पर तो 55% का rule हम देखते हैं और 30 stock के ल अब ही recently 140 रुपे के level के आसपास से rebound किया है तो कावी सारे लोगों को ऐसा भी लग रहा होगा कि इसमें कि हमारी बस छुड़गी 140 से 190 पे चला गया अब आप लोग इसमें investment करना चाहेंगे हो सकता है चाहा रहे हो या हो सकता है आपने already कर दिया हो लेकिन अगर आप rules को सही से follow करेंगे तो आपको हमेशा profit अच्छा होगा और loss के chances बहुत कम होगे तो अब आपको यह देखना है कि ITC जैसा stock जो है वो दुबारा इस level के आसपास जरूर आएगा एक दफ़ा सीदर वो नीचे के level से ऊपर चलागे ऐसा नहीं हो सकता तो जब वो दुबारा आपको नी यह उपर जाना चलो हो गया है तो जब यह 5-10% उपर चला जाए यानि 160 के आसपास चला जाए तब आप इसमें अपनी दूसरी जो quantity है दूसरा lot है तब बाइंग कीजिए तो आपकी जो cost है हाला कि bottom के बहुत करीब हैगी लेकिन आप long term के लिए target आपको बहुत अच्छा मि यानि इसमें जो गिरावट आई इसने उस level के नीचे यह गया ही नहीं तो 55% रूल काफी अच्छा काम कर रहा है इसमें आप देख सकते हो तो इस rule के साफ से अगर आपने इसका bottom मतलब target लिया होता तो आपको बड़े easily एक idea आगया होता कि 140 के level से ऊपर जाना चाहिए तो ए इसका पीक था उसका 55% जो है वह इसका एक best buying price है और उसके जितना आसपास में को हो सके कर अपनी average cost को बिठाऊंगा एक stock और देखते हैं हम लोग देखते हैं PVR का stock आप देखोगे कि PVR ने 2100 के level पे अपना high बनाया तो 55% का rule जो है इसका 55% value निकल के आती वह निकल के आती 960 रुपे आप देखोगे कि PVR ने जो लोग बनाया एक्जेक्ली लगबग 960 रुपे के आसपास बनाया 930 रुपे का लोग बनाया तो इसने उसको respect किया लेकिन जैसा कि मैं आपको rules बताया हमने weekly chart को रुख है तो हमने पहली तफ़ा में यहां पर बाइंग नहीं करने है यह उपर गया लेकिन जरूर डेफिनेटली डेफिनेटली नीचे आएगा अब आपको कोशिश करनी है इसको 950 साट के आसपास बाइंग करने की आपको जितने भी इसमें quantity बाइंग करने है आप उसकी थोड़ी सी quantity यहां पर बाइंग कीजिए उसके बाद आप इसको ऊपर अगर इस लेवल को रिस्पेक कर लेती है तो यह अपने पुराना इसका पीक था उसको टेस्ट करेगी या उससे भी उपर जाएगी और दूसरे टाइम में आपको यह देखना है इस लेवल सपोर्ट लेता ही कि नहीं जैसे अगर यहां से सपोर्ट ना ले और यहां से करोगे तो कोई फरक नहीं परता दोस्तों लेकिन आपको टागेट कितना अच्छा मिलेगा आपको मिनिम्म से मिनिम्म पी 40-50% मिल देंगे अखले 2-3 सालों में तो एक स्टॉक और देखते हैं हम लोग मैं आपके आगे लेके आया हूँ विपरो का स्टॉक तो यह डेली च साथ का बनाया तो यह कंपनी अच्छी कंपनी है और इसमें फंडामेंटली कोई भी दिक्कत नहीं है निफ्टी-50 का पार्ट है तो 140 एक इसका बेस्ट बाइंग प्राइज है ठीक है अब आपको एक रेंज मिल गई कि बाइंग करने की ठीक है अब आपको यहां से एक बार कर गया अब आपको दूसरी बार इसको नीचे आने के वेट करनी है जब यह रिबाउंड करेगा तो आपको ऊपर जाते टाइम उसको बाइंग करना है तो आपने पहली दफ़ा अगर मालनी जीए 140, 150, 1GCB पर आपने बाइंग किया वहां से दुबारा जब यह 5-1% उपर आपको दूसरी बार तब आपको वहां पर बाइंग करना है जितने जादा आप इसको बाइंग करेंगा यानि दो बार में तीन बार में आपकी एवरेज कोस्ट हाला की थोड़ा हो सकता है 2-3-4% उपर आए लेकिन आपको लॉंग टम के लिए अगर आप सोचे रहे तो लेकिन क्योंकि ये कंपनी फंडामेंटली बहुत अच्छी है तो मैं आपको कह सकता हूं कि ये इस लेवल को रिस्पेक्ट करेगी तो जब दुबार आपको ये मोका दे तो आप इसको बाइक कर सकते हो फंडामेंटल अनलेसिस कैसे करते हैं किसी स्टॉक की उसकी उपर में डेडिकेटर वीडियो लेकि आऊंगा फिलाहल आप इस सिंपल रूल से अच्छी अच्छी कंपनी के बॉटम को फाइंड आट कर सकते हो एक कंपनी और देखते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा तो इस क आपको बोला होगा कि 500 रुपे जो है इसका एक बेस्ट बाइंग प्राइस है 500 रुपे पर आप इसको बाइंग कर लीजिए तो आपको आपको जैसे ही आपको देखें कि 500 रुपे को तोर के नीचे जा रहा है आपको यहां पर इसमें से एकजिट कर देना चाहिए था तो का 55% डूल जो था वह लगवाइंद्रा का इसने जो लो बना दिया है वह बना दिया है कैना नीचे लेकिन 250 रुपे के आसपस तो 55% डूल के हसाफ से यह कंपनी अब इंवेश्मेंट के लिए विल्कूल अच्छी नहीं रही और यह गई अब आपको मान लेना चाहिए कि य और इसकी अब जो नहीं पीक होगी वह लगवाइंद्रा के अच्छी कंपनी नहीं है 55% के रूल के इसाफ से एक कंपनी और देखते हैं गौद्रेच कंजियूमर प्रॉडक्स तो वीकली चार्ट मेने खोल रख है इसका तो इसका हाई था लगवाइंद्रा नो सो पचत्ति हजार रुपए अगर इसको मान ले तो 55% रूल से हमारे को लेवल निकल के आता है तो आप देखोगे कि इसने लगवाग उसी लेवल से रिबाउंड किया तो अगर ये आपको दुबारा नीचे आता हो दिखाई दे जो कि आएगा आपको मोका स्टॉक मार्कित हमेशा देत है तो ये भी एक अच्छी कंपनी निदर आ रही है जो इस रूल को फॉलो कर रही है उसी तरह आई नोक्स का शेर मैंने आपको PBR का पता है आई नोक्स लेजर का शेर भी अपने जो 55% वैल्यू है उसी के आसपस है अभी और उसको रिस्पेक करता हो दिखाई देरा उसको भी आप बाय कर सकते हो उसी तरह हम देखेंगे कि Tech Mahindra का share Tech Mahindra का share का high है 840 रुपे तो 55% की जो value निकल के आती 400 रुपे के आसपस तो 400 रुपे ये भी एक company fundamentally अच्छी कंपनी है तो आपको पता पर के 400 रुपे इसका जो है एक low है और आप देखोगे कि Trend 9 के हिसाफ से भी support लेवल निकल के आता है यही 380-400 का तो अब आपको लालच नहीं करना आपको पता यह 400 तक आ सकता है तो यह 400 तक जरूर आएगा जब इसने इतनी correction देदी तो यह वहां तक भी आएगा तो आपको इसको बाइंग करनी चालू करनी चीए इसी range के अंदर 10% की आप एक range बना करीजिए अब आप इसको इस range में बाइंग कीजिए और बाइंग कप करेंगे आप जब यह इस range से support लेकर test करके उपर की तरह जाएगा हो सकता है 400 से उपर जाए हो सकता 425 से उपर जाए जिस भी level से यह उपर जाना चलू करेगा आपको उस range में इसको बाइंग करनी स्टा यह उपर जाएगा यह नीचे जाएगा क्योंकि कंपनी के इंदर क्या चल रहा है कोई fundamentally कोई दिक्कत चल रही है depth कितना है वो सब analysis हम जो reports है public domain में हो नहीं को पढ़ सकते हैं लेकिन कंपनी के इंदर क्या दिक्कत चल रही है हमारे को exact महलूम करना बहुत मुश्किल है जैस तो IRCTC तो IRCTC में काफी लोग मेरे से पूछते थे कि कौन सा level अच्छा है इसको buying करने के लिए तो अगर आपको level निकान ला तो simple है 55% rule को use कीजिए यहां पर 2000 का high था तो 55% rule से आपको जो value निकल के आ गई वो निकल के आ गई 900 रुपे की तो आप देखोगे कि इसने कहीं ना कहीं इसको रिस्पेक कर रहे अब यह उपर चला गया है अब लेकिन दुबार आज जरूर नीचे आएगा अगर यह इस level को respect करता है 800 रुपे के level को तो ठीक है अगर यह इस level से नीचे चला जाता है तो हमारे को IRCTC में बिल्कुल भी investment के लिए consider नहीं करने चाहिए एक example और देता हूँ आपको में just dial का तो यह भी काफी popular company है काफी लोगों को इसमें काफी interest है यह मैंने इसलिए ही यूज की है क्योंकि इसमें आपको एक रूल में और सम्झाना चाओंगा आप देखोगे कि इसका previous high तो था 1800 रुपे का तो यह इतनी correction कर गया आज यह चल र लेवल को भूल जाना चाहिए था हमारे को लेकिन अब इसका एक नया high बन चुक है 800 रुपे जो इसने यहां पर भी बनाया उसके बाद इसने अभी recently भी बनाया अब हमारे को इस हाई को ने वाले हाई को देखना है इस company के तो नया वाला ही इस company का क्या है इस company का नया हाई ह यह 816 का 55% रूल के हिसाफ से हमारे को लेवल निकल गया आता है 380 रुपे का तो देखने को मिल रहा है आपको मिल को कि इसने उस लेवल से काफी नीचे काम काच किया यानि 250 तक यह गया तो 55% रूल इसने तोड़ दिया यह company अब जो है अच्छी नहीं रही long term के लिए investment के तो definitely इस रूल से आपको मैं advance में बता सकता हूँ कि अब यह जो है 800 पे का level कभी भी test नहीं कर पाएगा और अब यह और नीचे जरूर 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 जाएगा in long term तो अगर आपको यह rule अच्छा लगा हो तो आप प्लीज अपने friends को बताएगे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले time में और भी जो मैं वीडियो से लेकर आऊँ आपको उनका notification आता रहे आपको मिलती रहे Thank you